एक्सराइज शुरू कर रहा है, एक्सराइज 3.5 यह वर्ड प्रॉब्लम हम लोग हमारी नोट बुक में सॉल करेंगे, तो मैं आपको वन बाइवन वर्ड प्रॉब्लम सॉल करना सिखा देती हूं, उसके बाद कुछ वर्ड प्रॉब्लम आपको होंबग में करना है, सबसे प पैकेट्स ऑफ मिल्क, अब इतने पैकेट्स तो डैरी में थे, मदर डैरी नाम का जो, मदर डैरी जो है, जो डैरी का नाम है, मदर डैरी, उस ट्रक ने 297 और ज्यादा पैकेट्स इस डैरी में डिलिवर किये, how many packets of milk are there in a dairy, मतलब पहले इतने पैकेट्स थे और इतने पैके 3.5, question number 1, make sure one thing in your mind, आपको questions लिखने जरूरी है, ठीके, write the question, then we will solve the answer, आपको अपनी notebook के अंदर question यहाँ पे लिखना है, जो word problem है, वो लिखनी है, इसके बाद हम लोग answer स्टार्ट करेंगे, अब problem के एक बार वापस से पढ़ों, total 650 packet है dairy के अंदर, तो यहाँ पे हम लोग अब और जाधे कितने packet deliver हुए, 297, more packets, तो इन दोनों को हम लोग plus करेंगे, तो हम लोग को क्या मिल जाएगा, total packets, तो इन दोनों को plus करते हैं, 0 plus 7, 7, 5 plus 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 4 we will put here and 1 as a carry, 6 plus 1, 7, 7 plus 2, 9, तो total उस dairy में कितने होगे packets, 947, अब word problem में आपको एक चीज़ दियान रखनी है, जो भी आप लोग डिजिट लिखोगे, वो डिजिट किस चीज़ से related है, यहाँ पे इसका language आपको लिखना जरूरी है, otherwise अगर आपने directly addition कर दिया, तो language नहीं लि अदर उसका language लिखना जरूरी है, okay, second word problem है, there are 365 people in a compartment of a train, train के एक compartment में 365 people है, in other compartment there are 289 people, दूसरे compartment, दूसरे coach के अंदर 289 people है, how many people are there in both the compartment, दोनों compartment में मिला के total कितने people से यह हमें find out कर रहा है, सेम तरीके से हम लोग solve करेंगे इस word problem को भी, सबसे पहले हम लोग लिखेंगे, कि पहले compartment में कितने हैं, तो पहले compartment में 365 people in one compartment, अब second compartment में कितने हैं, 289 people in another compartment, अगर आपके notebook में पूरा language नहीं आ रहा है एक line में, तो आप लोग 2 line यूज़ कर सकते हो, ओके, यहां पर हम लोग plus करके हम लोग find करेंगे, क्या find करेंगे, total people, ओके, तो total people के लिए हम लोग इसको addition करेंगे, 5 plus 9, 14, 1 as a carry, 6 plus 1, 7, now 7 के बाद हमें 8 count करना है, यहां पर 8 आता है, तो 7 के बाद, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, So we will put 5 here and 1 as a carry, 3 plus 1, 4, 4 plus 2, 6, तो total कितने people हैं दोनों compartment में मिलाके, 6, 54, 4 people, तो इस तरीके से आपको यह word problem solve करना है, अब इसी के according, आप word problem 3 और 4 जो है वो homework में करेंगे, मैं आपको एक बार explain कर देते हूँ, in a box there were 1499, 1499 pencil, and in a cartoon box there were 788 pencil, एक box में इतना pencil है, दूसरा box में इतना pencil है, total कितना pencil है, तो आप लोग क्या लिखोंगे, 1499 pencil in a box, 788 pencil in a cartoon box, और दूनों को add करके नीचे क्या लिखोंगे, total pencil, और total pencil में इसका addition करेंगे, दूसरा जो है, on a particular day, 875 boys and 562 girls were present in the school, एक school के अंदर 875 boys present थे, किसी एक दिन की बात है, और 562 girls present थी, find the total number of students present in the school, उस school में, उस दिन कितने students totally present थे, तो पहले हम लोग लिखेंगे 875 boys, फिर नीचे plus करके लिखेंगे 562 girls, और फिर नीचे line कीच के लिखेंगे total students, तो total students लिखेंगे आम दोनों का addition करके find करेंगे, तो इस तरीके से आपको यह दोनों question जो है, homework में solve करेंगे, कुऐ जए नीचे ए lot of your music पी और करेंगे 15 2008 जए लिखेंगे हमोन हम जए इस बूम होन का जपको किता खातいきlorी से खातकर सोे साबसदगे किता बहें serious नीचेस्टा 5 k Val